Assalamu alaikum, welcome back to my YouTube channel. In this video I am going to discuss reproduction and development in reptiles, and the contents are taken from zoology by Miller and Harley. So so, सबसे पहले आपको ये बात याद रखनी चाहिए कि vertebrates दो तरह के इन्वायरमेंट में रहते हैं। एक इन्वायरमेंट होता है terrestrial और एक होता है एक्वेटिक। Terrestrial environment की जब हम बात करते हैं ना, तो उसमें Reproduction और embryonic development जो है वो भी लैंड पे होनी चाहिए, यानी वाटर से बिल्कुल सेपरेट होनी चाहिए। अगर वाटर से Reproduction और embryonic development सेपरेट नहीं है तो हम उसको क्या कहें, embryonic development और Reproduction बिल्कुल सेपरेट होनी चाहिए वाटर की वाटर से उन ऑर्गेनिज्म की जो कि लैंड पे रहते हैं। So vertebrates are living on the land, two things are important. First one is internal fertilization and the second one is amniotic egg. अच्छा, अगर ये दोनों चीज़ें होंगी, internal fertilization ये होती है कि डेवलपमेंट होगी within the reproductive body of female, ठीक है, यानी जो फर्टिलाइजेशन है यानी fusion of egg and sperm जो है वो within the female body होगा, ठीक है। और amniotic egg, amniotic egg कौन सा होता है? जिसके गिर्द लेयर्स होती हैं एमनियोटिक मेम्ब्रेन्स की, जैसे कोरियान है, एलेंटॉइस है, ठीक है, इनकी लेयर्स होती हैं, तो वो कौन सा एग होगा? amniotic egg होगा। इन दोनों की प्रेजेंस होगी तो ऑर्गेनिज्म जो है वो फुली कैपेबल होगा लैंड पे Reproduction के लिए, ठीक है। amniotic egg जो है ना वो कम्प्लीटली डिपेंडेंट नहीं होता वाटर पे। हमने बात की ना, amniotic egg जो है वो रिक्वायर होता है, लेकिन amniotic egg actually completely independent नहीं होता वाटर पे, यानी किसी हद तक वाटर का असर है उसमें। जैसे चिकन का एग आपने देखा होगा, ठीक है, उसमें मन्यूट से पोर्स होते हैं एग शेल में, लेकिन वो पोर्स हमें नज़र नहीं आते, ठीक है। बहुत कीनली उनको ऑब्जर्व किया जाए या माइक्रोस्कोपिकली ऑब्जर्व किया जाए तो हमें पता चल जाता है। अब उन पोर्स का काम क्या होता है? बेसिकली वो पोर्स होते हैं गैस एक्सचेंज के लिए, लेकिन वहाँ से वाटर भी एवेपोरेट हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा जो amniotic egg है ना, उसके लिए पेरेंट्स की बहुत ज़्यादा एनर्जी चाहिए होती है। उनके लिए एनर्जी जो है वो रिक्वायर होती है, और एनर्जी कहाँ से आती है? पेरेंट्स लेके वो एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। और पेरेंटल केयर भी होती है कुछ रेप्टाइल्स में। पेरेंटल केयर क्या हो सकती है कि एग के गिर्द क्या करें कि वो ह्यूमिडिटी जो है ना उसको मेंटेन रखें, हाई ह्यूमिडिटी को। सो, ठीक है, ये हमने बात की थी amniotic eggs की। इसके अलावा जो amniotic eggs होते हैं ना उनमें योक भी बहुत ज़्यादा होती है, ताकि डेवलपमेंटल पीरियड्स जो हैं वो अगर लंबे भी हो जाएं तो सर्वाइवल पॉसिबल हो, ठीक है। और पेरेंटल एनर्जी हमने पहले बात की, एनर्जी और टाइम जो है वो दोनों इन्वेस्ट होते हैं।
अच्छा, उसके बाद एक थिंग थी हमारे पास टेरेस्ट्रियल इन्वायरमेंट में Reproduction के लिए, एक क्या था amniotic egg. दूसरा क्या है अब हमारे पास, दूसरा था internal fertilization. Internal fertilization क्या होती है कि यूनियन जो है एग और स्पर्म का वो within the body of female हो, ठीक है। और एग जो है ना उसके गिर्द फ्यूजन के बाद जो है उसके उसके बाद क्या हो कि उसमें ना जो एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन्स हैं यानी एमनियोटिक मेम्ब्रेन्स जिनको हम बोलते हैं, यानी कोरियन है, एलेंटॉइस वगैरह है, उसके बाद फ्यूजन के बाद वो बने एग के गिर्द। नेक्स्ट हम बात करेंगे इंट्रोमिटेंट आर्गन या कॉपुलेटरी आर्गन पे, ठीक है। कॉपुलेटरी आर्गन का बेसिकली फंक्शन क्या होता है कि इसने स्पर्म्स डिलीवर करने होते हैं मेल बॉडी से फीमेल बॉडी में। और इंट्रोमिटेंट आर्गन जो है ना ये सारे रेप्टाइल्स में होता है एक्सेप्ट टोटारास। टोटारास के अलावा बाकी सारे reptiles हैज़ इंट्रोमिटेंट आर्गन, ठीक है। और फंक्शन मैंने आपको इसका पहले बता दिया। फंक्शन क्या होता है कि स्पर्म जिसने इंट्रोड्यूस कराने होते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में। लिजर्ड्स और स्नेक्स की बात करें तो उनमें जो इंट्रोमिटेंट आर्गन है ना वो पेयर्ड हेमी पेनिसिस हैं। कहाँ पे होते हैं ये? फॉर एग्जांपल इनकी टेल है, इसकी बेस पे प्रेजेंट होंगे। और ये जिस तरह ग्लव्स की फिंगर इनसाइड हो जाती है ना, उसी तरह ये भी जो है ना वो इनसाइड रहते हैं, ठीक है। और उसके बाद इरेक्शन होती है तो ये आउटसाइड आ जाते हैं। गोनेड्स कहाँ पे होते हैं? अब्डोमिनल कैविटी में। उसके बाद हम मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की अगर हम बात करें, मेल में क्या होता है, पेयर ऑफ डक्ट्स होती हैं, ठीक है। वो कहाँ पे स्पर्म को लेके आती हैं? क्लोएका में। उसके बाद कॉपुलेशन होती है तो स्पर्म कहाँ पे स्टोर होते हैं? सेमिनल रिसेप्टिकल में। सेमिनल रिसेप्टिकल जो है ना उसके दो फंक्शंस होते हैं, एक तो उसने स्पर्म्स को नरिशमेंट प्रोवाइड करनी होती है और दूसरा एक स्पेसिफिक टाइम तक उनकी एक्टिविटी को रोक के रखना होता है। कुछ ऐसे रेप्टाइल्स हैं जो चार साल तक, जैसे कि टर्टल्स हैं, उनमें स्पर्म्स चार साल तक स्टोर हो सकते हैं। इसकी बात करें ना तो उनमें सिक्स ईयर के लिए स्पर्म जो हैं वो स्टोर हो सकते हैं। और टेम्परेट लैटिट्यूड्स में स्पर्म जो हैं वो विंटर का पूरा सीज़न स्टोर हो सकते हैं। जैसे ही विंटर ख़त्म होता है तो वो दोबारा से जो है ना वो एक्टिव वो कह लें हो जाते हैं और उसके बाद फर्दर जो प्रोसेस होता है वो कंप्लीट हो जाता है। अच्छा, अब स्पर्म्स की हमने बात कर ली, अब हम बात करेंगे कॉपुलेशन की। कॉपुलेशन किस सीज़न में होती है? फॉल में, ठीक है। और सारे इंडिविजुअल्स इकट्ठे होके ना एक स्ट्रक्चर बना लेते हैं, उसको हम क्या कहते हैं? हाइबरनाकुला, जिसको हमने ओस्मोरेगुलेशन में पढ़ा अम्फीबियंस की कि हाइबरनाकुला का फ़ायदा क्या होता है। इसका फ़ायदा ये होता है कि सरफेस एरिया रिड्यूस हो जाता है और जब सरफेस एरिया रिड्यूस हो जाता है तो हीट लॉस जो है वो मिनिमाइज़ हो जाता है। अच्छा, कॉपुलेशन कब हुई? फॉल में। फर्टिलाइजेशन और डेवलपमेंट कब होगी? स्प्रिंग में, ठीक है, जब टेम्परेचर फेवरेबल होगा स्प्रिंग में।
अब फर्टिलाइजेशन होती कहाँ पे है? ये तो हमने कह दिया कि स्प्रिंग में होगी। फर्टिलाइजेशन होती कहाँ पे है? अपर रीजन ऑफ ओविडक्ट में, ठीक है। उस वो आगे से रीजन जो है वो कहाँ पे जाता है? ओवरी से क्लोएका तक, ठीक है। ओवरी है, ओविडक्ट है एंड then cloaca है। अब जो ओविडक्ट के ग्लैंड्स हैं ना, वो एल्बुमिन और एग शेल सक्रिएट कर देते हैं एग के गिर्द। अब जो एग शेल होता है ना, वो बेसिकली होता तो टफ है, लेकिन उसमें फ्लेक्सिबिलिटी भी पाई जाती है। और अगर हम क्रोकोडाइल्स के एग की बात करें तो वो बिल्कुल जो कह लें कि बर्ड्स के एग हैं ना, उनकी तरह का ही होगा। उसके बाद एक और टर्म है हमारे पास parthenogenesis. parthenogenesis क्या होता है? फॉर्मेशन होती है बेसिकली इंडिविजुअल की without the fusion of gametes, यानी इसमें स्पर्म्स की का कोई रोल नहीं होता, ठीक है, और जाइगोट नहीं बनता। क्योंकि इसमें क्या होता है, parthenogenesis उन स्पीशीज़ में होती है जहाँ पे मेल्स एग्जिस्ट ही नहीं करते, ठीक है, और इसमें फीमेल्स जो हैं सिर्फ वो पॉपुलेशन बढ़ाती हैं और इनका रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल भी ज़्यादा होता है। यानी parthenogenesis से ये सेक्सुअल Reproduction की फॉर्म है ना, तो इसके लिए टाइम भी कम चाहिए है, ठीक है, बाकी जो एनर्जी वगैरह है वो भी कम रिक्वायर्ड है। तो क्या होता है कि नंबर ऑफ़ इंडिविजुअल जो है ज़्यादा बनते हैं as compare to bisexual populations, जिसमें मेल भी होते हैं फीमेल भी हैं। अच्छा, parthenogenesis किन स्पीशीज़ के लिए सूटेबल है, ज़रा गौर करें। parthenogenesis उन स्पीशीज़ के लिए सूटेबल है जिनका हाई मोर्टेलिटी रेट है, यानी ज़रा सारा टेम्परेचर एक्सट्रीम्स आई और वो मर गए, तो जैसे ही टेम्परेचर फेवरेबल हुआ parthenogenesis हुई और उन्होंने न्यू इंडिविजुअल्स प्रोड्यूस कर लिए, ठीक है। लेकिन parthenogenesis का एक नुकसान भी है, और वो नुकसान क्या है अब हम ये देखेंगे। अब डिसएडवांटेज क्या है कि सारे इंडिविजुअल्स जो हैं वो एक जैसे होंगे, क्योंकि जेनेटिक रिकम्बिनेशन नहीं बने ना, स्पर्म और एग का फ्यूजन नहीं हुआ, एक ही ऑर्गेनिज्म से सारे ऑफस्प्रिंग्स बने हैं, तो वो सारे सेम टू सेम उसी की तरह के होंगे, यानी आइडेंटिकल ऑफस्प्रिंग्स प्रोड्यूस होंगे। अच्छा, उसके बाद हम बात करेंगे रेप्टाइल्स के रिप्रोडक्टिव बिहेवियर की। रेप्टाइल्स का कम्प्लेक्स रिप्रोडक्टिव बिहेवियर होता है, ठीक है। अच्छा, जिसके थ्रू वो फीमेल्स को सर्च आउट करते हैं। सबसे पहले आपको पता है कोर्टशिप बिहेवियर ये शो करते हैं फीमेल्स को अट्रैक्ट करने के लिए। इसके अलावा बिहेवियर की कुछ अडॉप्टेशंस होती हैं, फिजियोलॉजिकल अडॉप्टेशंस वगैरह, कोर्टशिप उसमें भी फंक्शन करता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम Reproduction की बात करें तो हेड बॉबिंग डिस्प्ले होता है। अब ये हेड बॉबिंग डिस्प्ले एक्चुअली है क्या, यानी इसमें क्या होता है कि जो उनके ना गले पे, जो रेप्टाइल्स के गले पे ब्राइट कलर पैचेस होते हैं ना, वो सामने आ जाते हैं, ठीक है। और स्किन के जो एनलार्ज फोल्ड्स होते हैं वो शो कराते हैं वो फीमेल को, ताकि वो इनकी तरफ अट्रैक्ट हो।
स्नेक्स में अगर हम कोर्टशिप की बात करें तो वो बेसिकली बेस करती है टेक्टाइल स्टिमुलेशन पे। क्या करता है स्नेक के जो फीमेल है ना, अपनी बॉडी को उसके गिर्द ऐसे एंगेज कर लेता है, ठीक है, और वेव लाइक कंट्रैक्शंस प्रोड्यूस करता है जो पोस्टीरियर साइड से इंटीरियर साइड की तरफ जाती हैं। इसके अलावा जो लिजर्ड और स्नेक है ना, वो फीमेल को अट्रैक्ट करने के लिए सेक्स फेरामोन्स भी यूज़ करते हैं। अगर क्रोकोडाइल्स की बात करें तो क्रोकोडाइल जो हैं वो आवाज़ें निकालते हैं, वोकलाइजेशन उनके लिए इम्पॉर्टेंट क्यू है, ठीक है। और जब ब्रीडिंग सीज़न आता है तो मेल जो है वो अग्रेसिव हो जाते हैं, अपने एरिया को डिफेंड करते हैं, ठीक है, और दूसरे मेल को पास नहीं आने देते हैं। इनकी मेटिंग कहाँ पे होती है? वाटर में। अच्छा, अब जब ये एग ले कर देते हैं ना तो पेरेंटल केयर बहुत कम है। कुछ स्पीशीज़ में है, जैसे एलिगेटर वगैरह हैं उनमें है, लेकिन बाकी में क्या है कि पेरेंटल जो पेरेंटल केयर है वो बहुत कम है। ये क्या करते हैं, एग्स अपने ले कर देते हैं रॉक्स के नीचे या फिर बरोज वगैरह में और बस उनको छोड़ देते हैं। लेकिन अगर हम एलिगेटर की बात करें तो उसमें क्या होता है, फीमेल जो है ना, फॉर एग्जांपल ये सरफेस है, यहाँ पे ऐसे मट्टी इकट्ठी करके ना तो ऐसे स्ट्रक्चर सा बना लेती है वेजिटेशन और मड का, ठीक है, ऐसे फिल कर लेती है। उसके बाद क्या होता है, फिर वो इसमें सुराख करती है और इसके अंदर एग ले करती है, उसके बाद दोबारा से उसको कवर कर देती है, ठीक है, यानी वो अपने एग्स को सेव कर लेती है। और जो टेम्परेचर होता है ना, उसका इम्पोर्टेंट इफ़ेक्ट होता है रेप्टाइल्स की सेक्स पे। यानी अगर टेम्परेचर जो है वो थर्टी वन से बिलो होगा तो फीमेल ऑफस्प्रिंग होगा, थर्टी टू पॉइंट फाइव से थर्टी थ्री के दरमियान में होगा तो टेम्परेचर जो है अगर इतना होगा तो मेल ऑफस्प्रिंग होगा, लेकिन अगर थर्टी टू होगा टेम्परेचर तो मेल भी हो सकता है, फीमेल भी हो सकती है, ठीक है। अच्छा, अब जिनमें पेरेंटल केयर होती है ना, उनमें क्या होता है कि फ़ीमेल जो है वो घोंसले के नज़दीक नज़दीक रहती है ताकि वो एग्स वगैरह को प्रोटेक्ट कर सके। और जो यंग वंस होते हैं वो फीड कैसे लेते हैं कि जो उनकी मदर फीड करती है उससे जो बच जाता है खाना, जो स्क्रैप्स होते हैं फूड के, वो गिर जाते हैं और यंग वंस उस पर फीड कर लेते हैं। तो ये था हमारा reproduction and development in reptiles.